फ्रेंड्स, आज हम लोग देखेंगे class 11th का 2017 का question paper ये है और सब्जेक्ट है हमारा मैथ, ठीक है। तो आज हम आपको मैथ सब्जेक्ट बताने वाले हैं। अगर इसका कंप्लीट सॉल्यूशन चाहिए तो आप कहिएगा, इसका कंप्लीट सॉल्यूशन भी बताएंगे। यहाँ पर हमारा मकसद सिर्फ question paper आप तक पहुँचाना है, ठीक है। तो अगर आपको कंप्लीट सॉल्यूशन चाहिए तो आप कहिएगा, हम उसको ज़रूर आप तक पहुँचाने का प्रयास करें। आइए आपको दिखाते हैं आज 2000 क्वेश्चन का, अ, 2017 का question paper जो कि पूछा हुआ सवाल है और ये ओरिजिनल question paper है। और प्रीवियस ईयर का question paper सॉल्व करने से ये होता है कि आपका ये आइडिया लगता है कि कैसा क्वेश्चन पूछता है, किस टाइप का क्वेश्चन पूछता है और कभी-कभी रिपीट भी क्वेश्चन करता है, इसलिए आपको प्रीवियस ईयर ज़रूर से ज़रूर सॉल्व करके जाना चाहिए। तो आइए देखते हैं, यहाँ पर आपका ये क्वेश्चन है, वो, वो जो फुल मार्क्स आपका 100 है और पासिंग मार्क्स 30, यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चन इसमें नहीं है। 2017 में एमसीक्यू, 2017 के पहले एमसीक्यू क्वेश्चन उतना नहीं होता था। तो यहाँ देखिए सेक्शन ए में है, सेक्शन ए में आपको बोल रखा है क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ, पढ़ के बता देते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, find, find number of subsets in set A 3 4 5, ठीक है। तो ये दिया हुआ है, हिंदी में भी इसका देख लीजिए। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेकेंड देखिए, क्वेश्चन नंबर सेकेंड है if A equal to five then write P A, ठीक है। तो आपको ये पावर ऑफ सेट ए लिखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 है, देखिए क्वेश्चन नंबर 3 कहता है if nth term of the sequence मतलब A P is given by इतना, ठीक है, ये दे रखा है, तो write down its common difference, तो आपको डी बताना है कि क्या होगा, ठीक है। इसके बाद ये हिंदी रहा। चलिए इसके नंबर आपका 4 है, देखिए if the nth term T N of a sequence is given by ये दे रखा है आपको, ठीक है। तो आपको क्या करना है, write down its first 5 terms, ठीक है। तो एपी का फर्स्ट 5 टर्म्स आपको लिखना है, ठीक है। तो ये रहा इसका हिंदी, देख लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका 5 देखिए क्या कहता है, कहता है write down the slope of Y axis, ठीक है। तो वाई एक्सिस का स्लोप निकालना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 6 यहाँ है, देखिए find centre and radius of the circle, तो इस सर्कल का रेडियस और सेंटर पता करना है। और इसका अगर आपको एमसीक्यू क्वेश्चन अगर इंपॉर्टेंट चाहिए तो उसका भी वीडियो अपलोड किया हुआ, आप जा करके देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हम बताएं और अच्छे से बताएं हैं। अगर class 11th का मैथ सब्जेक्ट का अगर आपको कंप्लीट सॉल्यूशन भी चाहिए तो वो भी आप कहिएगा, उसको भी अच्छे से हम बता देंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 7 है if y equal to sine x power n find differentiation y by d x, ठीक है। तो ये डिफरेंस, तो ये रहा इसका हिंदी। क्वेश्चन नंबर 8 है, कहता है find the value of limit x tends to zero tan seven x by x, ठीक है। तो इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका 9 है, देखिए क्वेश्चन नंबर 9 कहता है If, if a coin is tossed thrice, यानी एक कॉइन को तीन बार टॉस किया जाता है, write down the sample space, sample space बताना है आपको। बहुत ही इजी इजी सवाल है, आप जरूर इसको सॉल्व करना, नहीं होगा तो बताना जरूर। रा-, write negation of the statement, आपको नेगेशन इसका बताना है, ठीक है। और ये चैप्टर आपका जो नया बुक है वो इसमें काटा हुआ है, ठीक है। इसके बाद है ये स्टेटमेंट से है, स्टेटमेंट चैप्टर से। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, assume that P A equal to P B, ये आपको एज्यूम कर लेना है कि दोनों इक्वल है और उसके बाद प्रूव करना है कि ए इक्वल टू बी होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इसमें कहता है find domain of the function, ठीक है। तो डोमेन ऑफ द फंक्शन इसका आपको निकालना है, डोमेन रेंज आपको पता ही होगा। सेक्शन बी, सेक्शन बी से स्टार्ट होता है, find the value of sine seventy five degree, sine seventy five degree का वैल्यू आप फाइंड कीजिए। और क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन है, प्रूव that, prove करना है tan four x equal to, ये क्वेश्चन इस प्रकार का ट्रिग्नोमेट्री में बहुत सारा क्वेश्चन है, इसीलिए इसको आप अच्छे से रिवीजन करना। और एमसीक्यू क्वेश्चन में तो इतना लंबा लंबा नहीं पूछेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर आपका फिफ्टीन है, if x minus I y, iota ये है, ठीक है, इस प्रकार का ये आयोटा इसको पढ़ते हैं, ये रूट अंडर दिया तो आपको प्रूफ करना है इतना, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट है सिक्सटीन, देख लीजिए सिक्सटीन है, कहता है solve the inequalities and represent the solution graphically on the number line, ठीक है। तो इस इनइक्वलिटीज को सॉल्व करना है और नंबर लाइन पर डिनोट करना है। तो जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, in how many ways can the letters of the word permutations be arrange if the word start with P and end with S, ठीक है। तो पी से स्टार्ट होना चाहिए और एंड होना चाहिए एस से। सेकेंड है वोवेल्स आर टुगेदर, और वोवेल्स क्या होना चाहिए, साथ में होना चाहिए। ये परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन चैप्टर का सवाल है, ये रहा इसका हिंदी। क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, इसमें कहता है find the middle term in the expansion of इतना, ठीक है। तो x by three plus nine y के पावर टेन, ठीक है। तो ये दिया है, इसका मिडिल टर्म आपको फाइंड आउट करना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस है, कहता है find the equation of the circle passing through the points four comma one and six comma five and whose centre is on the line is four x plus y equal to sixteen. ये है इसका क्वेश्चन, आपको पता करना है, ये स्लोप ऑफ टेंजेंट वगैरह से क्वेश्चन है। इसके बाद ये रहा इसका हिंदी। क्वेश्चन नंबर बीस देख लीजिए, कहता है find the value of limit x tends to zero cos two x minus one बटा कोस एक्स माइनस वन, इसका आपको लिमिट निकालना है। क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी वन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कहता है, इसमें देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, Four cards are drawn from a well shuffled decks of fifty two cards. What is the probability of obtaining three diamonds and one spade. तो ये आपका प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन है। इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो हिंदी इसका यहाँ पर है कि इस क्वेश्चन का। इसके बाद है आपका बाईस का, देखिए इसमें कहता है rewrite the following statement in five different ways conveying the same meaning. ये स्टेटमेंट चैप्टर से, तो ये इसका आपको रिराइट करना है। तो देख लीजिए पी इक्वल टू दिया दे रखा है P such that if a number is divisible by nine then it is divisible by three. ये आपका नया वाला जो बुक है उसमें ये चैप्टर हटाया हुआ है, ठीक है, तो ये काटा हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेक्शन सी है। अगर ये क्वेश्चन को नहीं भी सॉल्व कर पाते हैं स्टेटमेंट वगैरह तो कोई दिक्कत नहीं है, चलिए, लेकिन आना चाहिए सॉल्व करने। इसके बाद सेक्शन सी है, क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, प्रूव that, इसमें दे रखा है, इसको आपको प्रूव करना है इतना इक्वल टू इतना होता है, क्लियर है। इसके बाद आपका सेकंड क्वेश्चन इसी में, इसको भी आपको प्रूव करना है, क्लियर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका वो तेईस था, इसके बाद आपका चौबीस यहाँ है। क्वेश्चन नंबर चौबीस का था prove that by using principle of mathematical induction, ये for all n element N, ये छोटा एन और ये बड़ा एन नेचुरल नंबर है, यहाँ पर आपको दिया हुआ, तो ये प्रिंसिपल है मैथमेटिकल इंडक्शन ऑफ प्रिंसिपल वगैरह चैप्टर का नाम है, तो उसी से ये है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपका ये रहा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में देखिए solve the system of inequalities graphically, इसको आपको सॉल्व करना है, बहुत अच्छा ये चैप्टर है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी सिक्स देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, two lines passing through the points two comma three intercept each other at an angle of sixty degree, if the slope of one line is two find the equation of the other line. ठीक है, तो एंगल भी दे रखा है आपको, दो पॉइंट भी दे रखे हैं, सॉरी दो पॉइंट नहीं, दो पॉइंट से तो पास हो रहे हैं, ठीक है, जिसका एक स्लोप दिया हुआ और एक पॉइंट भी दिया हुआ है, तो इससे रिलेटेड आप सवाल को सॉल्व अच्छी तरीक़ा से सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद आपका सत्ताईस क्वेश्चन नंबर देखा है, find the coordinates of the points which tri trisect the line segment P Q. एक लाइन सेगमेंट है पी क्यू जिसको तीन पार्ट में बांटता है, ठीक है, तो इसका आपको कोऑर्डिनेट पता करना है। चलिए इसके बाद आपका ये पॉइंट दे रखे हैं, तो ये चैप्टर आपका ये बहुत ही अच्छा चैप्टर है, ये आपका बिल्कुल टेंथ के जैसा ही लगेगा। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी एट है, find the derivative of the function, इसका आपको डेरिवेटिव फाइंड करना है डिफ्रेंसिएशन की मदद से। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका हिंदी में देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी नाइन है, इसमें कहता है the mean and variance of eight observations are nine and nine point two five respectively, if six of the observations are, ये दे रखा है six seven ten twelve twelve and thirteen, find the remaining two observations, तो ये आपको मीन्स है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन है, ठीक है, तो ये था आज का वीडियो। तो।